है ठीक है तो गाइस अभी मेरे पास एक प्यूसी पाइप थी उसको मैंने फ्लैट करके साखाल देख दिया और गाइस यह मेरे पास टोई की थी तो पिछे वला पाइब हूं मोटर थी और गाइस इस गेयर वारी है वह रहे एक गेयर से इस तरके से चलती है कि और अभी हम मेरे पास ही तायर है और यह सी तायर है और कैसे दुसरा जो आगे का पार्ट सोत है वह है और उल्लैस मेंने इस तरिके से बना लिए और आपको कुछ पानाने का नहीं वीडियो बना रहा क्यांकि बहुत वीडियो लंबा हो जाएंगा इसलिए और गाइस यह अभी रिमोट कंट्रोल नहीं है स्विच वाला ही है फोटो और अब जो हमें यह से एक चाहिए जो प्लास्टिक का ही है आपके पास ना हो तो आपको बना लेना है और टायर भी मैंने इस तरह के से लगा दिये तो मैं इसको लगा देता हो जल्दी जल्दी से और मोटर के उपर इस तरह के से हमें कुछ फिट कर देना जिससे की मोटर हमारी घुमे तो यह रहन करें मतलब की दाय और और बाय और चले ठीक है और इसका तो भी हमें काम नहीं है क्योंकि जब रिमोर्ट कंट्रोल बनाएंग और अब भी में इसका यूज करने वाला हूँ क्योंकि एक प्लास्टिक पे बहुत अची तरीके से मजबूत होती है ठीक है इससे पहले में टाय लगा देता हूँ पिर से मने टाय तो निकालने तो पढ़ेंगे लेकिन लगा देता हूँ कोई बात नहीं और ठीक है तो पहल जली जली से वीडियो को करता हूँ स्पेड में गाइस क्योंकि अभी आपके पास समय भी नहीं होगा वैसे लोगडाउन था अब तो लोगडाउन भी कत्मा हो गया है ठीक है तो मैंने इसको लगा दियो और गया है मजबूती के लिए आप इसके उपसे लोटेप लगाई देना ठीक है तो अब भी में इसके उपरे लगा देता हूँ मैंने सिट जैसा कुछ बनाया है गाइस मैंने पहले बताया था कि में पार्ट बनाने का आपको नहीं बताने वाला इसलिए आप अपनी तरक से बना लेना क्योंकि गाइस अभी वीडियो बहुत लंबी होने वा मतलब कि ट्रेक्टर आप इसको जैसा लुक देना चाहों देख सकते हो आप इसको फरारी लेंबर गिनी जैसा चाहों किसा बना सकते हो गाइस वह आप पर है आप कैसा बना होगी और गाइस मेरे पास है पूरा ने फॉन की बैटरी थी पूरे के वरिक कबल है जीच से कि करने वाला और रिमोट कंट्रोल है ठीक है गाइस पार्ट टू में दो तिन दिन में अपलोड कर ही दूँगा ठीक है तो अभी आप देख सकते हो यह हमारा कंप्लेट हो गया है और अब इसको हमें इस तरह किसे लगानी है तो जो हमारे पास है की बनाई थी हमने आगे वाल मतलब यह पिछेवाला पाइगे महां स्वीच रही इसलिए मैंने थोड़ा सा कट करके लगा दिया है और गाइस आप देख सकते हो फाइनल इसने टेक्टर का लोग थोड़ा बहुत ले लिया है और गाइस अभी मैंने बहुत इसे मोडिफाई नहीं किया लेकिन कोई बार अभी मोडिफाई की जरूरत नहीं साइड आपको देख रहा हूँ इसकी स्पीड देखो मैंने स्लो मो करा है और इस कैमर में रिकोर्ड भी नहीं हुआ आपको वीडियो पसंदें लाइक करें शेयर करना और सब सब भी